हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने वीडियो के लिए एक एक अट्रेक्टिव सोशल मीडिय एमिनेशन बना सकते हैं पावर पॉइंट में तो हाई गाईज मेरा नाम अमिते इंद्र और आप देख रहे हैं टेक्नो चैट हों बात काम की तो यह एमिनेशन कैसे होंगे आप कुछ इस तरह से अपने वीडियो के लिए एमिनेशन बना सकते हैं यह सारे एमिनेशन मैंने पावर पॉइंट में क्रेट किया हैं तो आगे इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाए स्टेप बताऊंगा कि इन एमिनेशन को आप कैसे पावर पॉइंट में क्रेट कर सकते हैं तो इन एफेक्स को बनाने के लिए हम powerpoint open कर लेते हैं तो open करने के बाद यहां पर हमको plain presentation open करने हैं हमको कोई theme या कोई basic design open नहीं करना तो plain presentation को आप open कर लिजे open करने के बाद आपको यह दो boxes दिख रहे हैं इसको select करके आप delete कर दिए यह हमको नहीं चाहिए अब हमको क्या करना है यह जो background आप देख रहे हैं white color का इसको change करना है green में वह इसलिए कि जब हम video editing software में इसको लेके जाएंगे तो हम क्या करेंगे वहाँ पे chroma की option को enable करके green portion को hide कर देंगे जिससे कि हमको इस तरह का effect वहाँ पे अपने video में मिले तो आप यह देख सकते हैं इस video में कि background में green color नहीं है केवल हमारे पास emanation का portion यहाँ पे शोग रहा है तो इनी को green screen effect भी बोलते हैं तो background को green में convert करने के लिए आप क्या कीजिए इस white portion पे कहीं पे भी mouse से right click कीजिए और यहाँ पे format background का option है इस पे जब आप click करेंगे तो आपके सामने background के कुछ options आएंगे तो यहाँ color tab के सामने आपको यहाँ corner पे एक button दिख रहा है black color का जब आप इस पे click करेंगे तो आपके सामने color show होंगे तो इन colors में से आपको green color को select करना है तो background आपके जो है green हो जाएगा उसके बार यह background वाले options को हम यहाँ cross पे click करके बंद कर देते हैं इसका हमको काम नहीं है अब next step क्या है हमको एक rectangle draw करना है तो उसके लिए आप क्या कीज़े shape वाले tool पे जाईए यहाँ पे एक black button है तो black button पे जब आप click करेंगे तो shape के options open होंगे यहाँ पे हमको क्या करना है rectangles वाले tap पे जाना है third option को select टरना है जो हमारे वीडियो में use हो रखा है तो इसको select करनके आप क्या कीज़े यहाँ पे इसको ऐसे draw कर लिए drag करके और इसकी width को हम यहाँ थोड़ा भी छोटा ही रखेंगे तो यह rectangle draw होने के बाद क्या करेंगे इसी rectangle की हम एक copy और बना लेंगे उसके लिए आप क्या कीज़े control और d-press कीज़े अपने keyboard से तो यह इस rectangle की एक copy और create हो जाएगी अब next step में हमको क्या करना है कि उपर वाले rectangle का जो color है वो हमको white करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे shape fill option के बगर में जो black button है इस पे click करेंगे तो आपके सामने color के option आएगे यहाँ पे हमको white color को select कर लेना है उसके बाद हमको outline है जो उसकी वो नहीं चाहिए outline को hide करने के लिए हम क्या करेंगे shape outline के बगर में जो black button है इस पे click करेंगे और यहाँ पे no outline वाले option पे click कर देंगे ऐसे हम क्या करेंगे नीचे जो blue color का जो rectangle है इसकी भी outline को हम hide कर देंगे यह hide करने के बाद अब हमको next step में क्या करना है social media icon को यहाँ पे insert करना है तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा insert वाले menu पे click कीजे और आप pictures वाले icon पे जब click करेंगे तो दो options आएंगे तो पहले option को यहाँ पे choose करना है this device जब आप this device option पे click करेंगे तो आपके सामने एक menu पन होगा अब हम facebook के icon को यहाँ पे insert कराएंगे तो insert कराने के लिए icon को आप select कीजे और insert button पे click कीजे तो यह icon जो है आपकी slide में insert हो जाएगा अब इसके size को reduce करने के लिए आपको simple क्या करना है यह जो circle आप देखना है corners पे जब आप इस पे cursor लेके जाएंगे तो यह arrow में convert हो जाएगा और इसको आप उपर के तरफ ड्रैग करके इस तरह से size को छुटा कर लिए इतना भी size आपको चाहिए यह करने के बाद हम आप next step में क्या करेंगे इनको align करेंगे align करने के लिए rectangle को आप center में रख लिए इसके बाद आप blue वाले rectangle को भी drag करके लाइए और इसी के नीचे place कर लिए अब हम क्या करेंगे यह जो wide वाले rectangle है इसके size को कम करेंगे इसके लिए यह तीन dot देख रहे है तो हम center वाली dot पर जब करजर लेके जाएंगे तो यह arrow में convert हो जाएगा आपके जो करजर है उसका जो shape है वो change हो जाएगा अब आपको क्या करना है अंदर की तरफ इसको drag करना है size को कम करने के लिए और उसके बाग आप facebook वाले icon को pick कीजे और side में यहाँ पर लाके place कर लिजे अब हमारा जो next step है वो है आपको अपने facebook page का यहाँ पर address को type करना है या फिर आप copy करके paste भी कर सकते है तो मैं यहाँ पर type कर लेता हूँ type करने के लिए आपको simple क्या करना है insert वाले menu पर click करना है और यहाँ पर text box वाले icon पर click करना है और slide पर आप कहीं पर भी click कर दिए और वहीं पर box जो है insert हो जाएगा और यहाँ पर हमको address को type करना है तो मैं अपने ही facebook page का address यहाँ पर type कर रहा हूँ तो इसको type करने के बाद हम क्या करेंगे इसको select करेंगे और इसको यहाँ से हम bold कर लेते हैं bold करने के बाद अगर आप font change करना चाहें तो यह जो black button है जब आप इस पर click करेंगे तो आपके सामने fonts के option आजाएंगे जितने भी fonts आपके computer में install होंगे वो यहाँ पर show होंगे तो आप कोई भी एक font ले सकते हैं अपने choice के according उसके बाद क्या करेंगे हम इसको pick करेंगे और white party के उपर लेके आएंगे और यहाँ पर लाके ऐसे drop कर देंगे drop करने के बाद आप इसके size को बढ़ाएंगे size बढ़ाने के लिए दो तरीके हैं या तो आप black button पर click करके यहाँ size दिए होगा है आप size red कर सकते हैं या फिर आप यह capital A आ रहा है जब आप इस पर click करेंगे तो बढ़ा होगा अब उसके बाद हम यह rectangle की चोड़ाई है उसको भी हम छोटा कर लेंगे one by one same वैसे ही जैसे हमारा वीडियो में दिख राता अब हमारे पास यह जो slide है वो almost तयार हो गई है अब इसको क्या करना है हमको drag करना है इस तरह से और इसको हम page के center में लियाएंगे अब हमको next step में क्या करना है इन पर eminations को apply कराना है eminations को apply कराने के लिए आप क्या कीजिए white वाले rectangle को आप click कीजिए और उसके बार आपको eminations वाले menu पर click करेंगे तो यहाँ पर हमको fly in eminations देना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे fly in icon पर click करेंगे तो आप देख रहे होंगे eminations जो है हमारा down to up आ रहा है यानि नीची से उपर आ रहा है हमको क्या चाहिए left से right चाहिए उसको left से right में change करने के लिए यह जो effect options आप देख रहे हैं यह जो facebook का icon है हम चाहते हैं यह घूम करके आए तो उसके लिए आपको यहाँ पर effect नहीं मिलेगा उसके लिए आपको क्या करना है यह जो black button आप देख रहे हैं जब आप यहाँ पर click करेंगे तो आपके सामने effect के options आएंगे यहाँ पर आपको क्या करना है उनकी setting करनी है तो setting करने के लिए हम क्या करेंगे यह जो emanation pane का option देख रहे हैं आप यहाँ पर बटन आ रहा है जब आप इस पर click करेंगे तो आपके सामने यह options आएंगे तो आप इसमें आपको करना क्या है आप यहाँ पर second option को आप select कीजे और यहाँ पर उपर यह जो बटन बना हुआ है स्टार्ट के सामने जब आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर हमको after previous option को select करना है ऐसे हमको क्या करना है next option में भी after previous option को select करना है यह करने के बाद अब हम क्या करेंगे इसको play करके देखेंगे कि हमारा effect कैसा आ रहा है तो अभी हमारा जो text है यह emanated नहीं है तो हम इसको भी emanated करा देते हैं तो उसके लिए आप क्या कीजे इस text को आप select कीजे select करने के बाद हम इसमें fade emanation को apply कराएंगे तो fade emanation को apply कराने के लिए यह fade वाले icon पे जब आप click करेंगे तो इसमें emanation जो है हमारा add हो जाएगा और इसको हम क्या करेंगे यहाँ पे after previous कर देंगे उसके बार हम इसमें एक emanation और add कराएंगे तो add कराने के लिए हम क्या करेंगे add emanation वाले button पे click करेंगे click करने के बाद आपको यहाँ पे select करना है font colors वाले effect को जब आप font color वाले effect को select कर लेंगे तो आप यह देख सकते है font का color इस तरह से change होगा इसको भी हम क्या करेंगे after previous कर देंगे यहाँ से change अब हम इसको एक बार play करके देखते हैं तो friends आप देख सकते हैं यह same effect वैसा ही है जैसा अभी हमने वीडियो में देखा था अब हमको इसमें एक काम और करना है यह जो आप rectangle देख रहे है blue color वाला तो इसका जो color है यह icon वाले blue color से change है तो हमको इसी icon का blue color है वो यहाँ पे भी apply कराना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे यह जो rectangle है blue वाला आप इस पे double click कीजे double click करने के बाद आप format वाले option पे click कीजे format वाले option पे click करने के बाद आप यहाँ पे जो shape fill का जो option देख रहे है जो इसके बगल में बटान है जब आप इस पे click करेंगे तो यहाँ पे आपको एक eye dropper tool मिलेगा तो जब आप इसको click करेंगे और blue वाले color पे ले जाके click कर देंगे तो इस rectangle का color है वो same उसी blue का हो जाएगा जिस color का हमारा icon है यह देखे है अब हम क्या करेंगे इसमें एक बार final adjustment कर लेते हैं तो यह slide जो है हमारी almost complete हो गई है अब हम क्या करेंगे इसी slide की copy कर लेंगे और उसमें क्या करेंगे icon, address और color change कर देंगे बाकी effects वगारा हमको दुबारा डालने की जुरूत नहीं पड़ेगी तो हमारा यहाँ पे थोड़ा time भी save होगा तो slide को copy करने के लिए आप क्या कीजे यह slide पे cursor को लेके आईए और यहाँ पर right click कीजे और यहाँ पे आप duplicate slide वाले option पे click कीजे तो इसी के duplicate और create हो जाएगी अब हमको क्या करना है इस icon को change करना है Facebook के तो icon को select कीजे और keyword से delete की press करके इसको delete कर दीजे और insert menu में जाइए और same वैसे ही icons को यहाँ पे insert करा लीजे जैसे अभी हमने Facebook के icon को यहाँ पे insert कराया था तो अभी हम क्या करेंगे टूटर icon को ले लेते हैं यहाँ पे insert करा लेते हैं और इसके size को reduce कर लेتे हैं और और इसको यहीं पर side मिला के place कर लेते हैं और ऐसे ही हम address को edit कर लेते हैं और इसके text के according जो है हम इसके size को कम कर लेते हैं और नीचे अले rectangle का color change करने के लिए same ऐसी करेंगे जैसे अभी हमने facebook वाले icon के लिए किया था तो यह setting करने के बाद अब हमको next step में क्या करना है यह जो हमारे tutor का icon है इस पर अभी emination apply नहीं हो रखा है क्योंकि अभी हमने इसको insult करा है तो इस पर भी हमको emination एक apply करना पड़ेगा तो हमने जो अभी पीछे वीडियो में देखा था उसमें हमने जो effect उसमें डाल लखा था वो है swival तो उस effect को apply कराने के लिए आप simple कुछ नहीं है यह swival वाला effect आपको यहां सामनी दिख जाएगा तो आप इस button पर click कर दीजे तो यह apply हो जाएगा अब हमको क्या करना है यहां पे emination pane में आना है और इसको arrange करना है तो वो इस तरह से कि यह जो हमारा text है यह text के उपर लेके आना है इसको क्योंकि अगर हम इसको अभी play करते हैं तो कुछ इस तरह का effect आएगा तो इसमें आप देख सकते हैं यह text आने के बाद यह icon roll हो रहा है तो हमको क्या करना है कि इस icon को हमको उपर लेके आना है तो इसके लिए आप क्या कीजे तो जो यह सबसे नीचे option आ रहा है यह इसी का है icon का है तो आप इसको select कर दीजे और यहां पर जो आप यह black buttons देख रह यह देखिए friends यह same वैसे effect आ गया है जैसे अभी हमने अपने वीडियो में देखा था तो friends इस तरह से आप जो है इसकी settings कर सकते हैं दूसरी slide की और इसको भी आप क्या कीजे ड्रैग करके select all कीजे और इसको center में place कर लिजे इसके बाद इसी की copy हम और बना लेंगे और इसमे जो है हम icon को delete करके अब हम YouTube वाले icon को insert करा लेंगे icon को insert कराने के बाद इसके size को reduce कर लिजे उसके बाद हम rectangle के color को change कर लेंगे color change करने के बाद हम यहाँ पर address को type कर लेंगे जो भी हमारे channel का address है और उसके बाद हमको next step में क्या करना है यह जो rectangles है इनके size को हम text के according बढ़ा कर लेंगे और नीचे ले rectangle के size को भी आप बढ़ा कर लिजे drag करके select all करके आप page के center में इसको लिआईए अब हमको next क्या करना है YouTube वाले icon पे एक emination को apply करना है तो इसको आप select कीजे उसके बाद emination वाले option में आपको swivel वाला emination दिख रहा है जब आप इस पर click करेंगे तो यह emination जो है इस पर apply हो जाएगा तो इसको भी same हमको अभी क्या करना है text के उपर लेके आना है तो arrow key से हम इसको उपर ले आएंगे और इसको after previous कर देंगे अब हम इसको play करके देखते हैं तो अब जो हमारी slides है यह सभी बन चुकी है ऐसे ही आप अगर चाहें तो instagram के लिए या फिर आप किसी और social media platform के icons को लगा करके आप जो है social media eminiscence create कर सकते हैं जब आप यह सारी slides को आप बना लेंगे अब हमको इन slides को वीडियो में convert करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे पहले इस file को save करना है तो save करने के लिए जो floppy वाल icon आ रहा है जब आप इस पर click करेंगे और आपको यहाँ पर destination बतानी है तो हम यहा file को save कर लेते हैं इसको हम video में convert करेंगे वीडियो में convert करने के लिए आपको क्या करना है file menu पर जाना है और यहाँ पर आपको export वाले button पर click करना है तो यहाँ पर आपको कुछ options दिखते हैं तो यहाँ पर हमको second option लेना है creative video जब आप इस पर click करेंगे तो अब अब जो सबसे इसको high resolution पर ले रहे हैं कि जब हम video rating software में इस पर chroma की apply करेंगे तो हमारी वहाँ पर जो images हैं वो कम से कम distortion यानि वो फटे कम तो हमको यहाँ पर high resolution पर ही इसको बनाना है तो इससे आपको result अच्छे मिलेंगे तो यह setting करने के बाद बस आपको यहाँ पर क्या करना है जो create video का बटन दिख रहा है जब आप इस पर click करेंगे और आप यहाँ पर एक file का नाम दे देंगे और save button पर जब आप click करेंगे तो आप यहाँ नीचे process देख पा रहे होंगे यहाँ पर देखे लिखावा है creating video animation for youtube video.mp4 format है जो file का format है वो mp4 में है तो यहाँ पर आप यह process देख सक चुकी है तो आईए अब इसको play करके देख लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह desktop पर हमारी file save है अब इसको play करके देखते हैं तो यह देखें friends यह वैसी effects हैं जैसे मैंने आपको भी video की starting में दिखाये थे अब आप इसको क्या कर सकते हैं video editing software में ले जाकर के आप इनको apply करा सकते हैं अपने videos में तो friends अगर आपको मेरा video knowledgeable लगा है तो आप video को like कीजे, share कीजे, अब आप से अगली video मुलकात होगी, thank you for watching my video